आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर, the Himalayan study YouTube channel पर। और इस समय की ब्रेकिंग न्यूज़ है, KVS भर्ती विज्ञापन संबंधी जानकारी है और PGT, TGT, PRT और अन्य भर्तियों के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी। क्या योग्यता होगी आवेदन करने के लिए, इन सही पॉइंटों पे हम चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में। और जो लोग नए हों हमारे इस चैनल पर, वह सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ मिलती रहें। तो देखिए, महत्वपूर्ण जानकारी है कि नोएडा में ये भर्तियाँ निकली हैं टीचिंग के लिए। केंद्रीय विद्यालय नोएडा में PGT, TGT और PRT और अन्य पदों के लिए 24 मार्च से इंटरव्यू शुरू होने जा रहे हैं, यानी कि इसमें रिटन एग्जाम नहीं होगा। तो देखिए, इसमें लिखा है केंद्रीय विद्यालयों में संविदा शिक्षक भर्ती के लिए, यानी कि ये संविदा पे शिक्षक रखे जाएंगे। संविदा शिक्षक भर्ती के लिए नोएडा यानी कि उत्तर प्रदेश के सेक्टर 24 में केंद्रीय विद्यालय द्वारा विभिन्न टीचिंग TGT, PGT, PRT और अन्य रिक्त पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन हाल ही में जारी किया गया है। इस विज्ञापन के अनुसार घोषित पदों के लिए आवेदन के योग्य और इच्छुक उम्मीदवार निर्धारित तारीख पर केंद्रीय विद्यालय में यानी कि इंटरव्यू में उपस्थित हों। यानी कि ये आपका विज्ञापन आया है नोएडा से और ये संविदा पे शिक्षक रखे जा रहे हैं। 24 मार्च से इंटरव्यू शुरू हो रहे हैं और ये जानकारी हमें दैनिक भास्कर न्यूज के माध्यम से मिली है। इसमें दे रखा है कि ऐसे में केंद्रीय विद्यालय नोएडा संविदा शिक्षक भर्ती के लिए योग्य व इच्छुक उम्मीदवार केवी यानी कि नोएडा की आधिकारिक वेबसाइट पर, ये आपके सामने वेबसाइट है, वेबसाइट पे जाके आप लोग जो हैं फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। और इसमें दे रखा है कि उम्मीदवारों को इस एप्लीकेशन फॉर्म को पूरा तरीके से भरकर अपने सभी डॉक्यूमेंट्स की मूल प्रतियों और उनकी एक एक स्वयं प्रमाणित प्रतियों के साथ यानी कि विज्ञापन में दी गई तारीख और समय पर संबंधित स्कूल में उपस्थित होना होगा। तो इच्छुक अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर दें और अधिक जानकारी के लिए आप लोग वेबसाइट को जाके एक बार चेक जरूर कर लें आप लोग।
क्योंकि हमारा उद्देश्य आपको जानकारी दी गई है कि कहाँ से वैकेंसियाँ निकली हैं, कब इंटरव्यू है। अगर आप आधिकारिक जानकारी चाहते हैं तो इस संबंध में तो आप लोग एक बार वेबसाइट को चेक ज़रूर कर लें और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करना ना भूलें। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे। तो देखिए इसमें दे रखा है कि PGT न्यूनतम 50 परसेंट अंकों के साथ संबंधित विषय में दो वर्षीय पीजी डिप्लोमा या डिग्री आपके पास होनी चाहिए और बीएड की डिग्री आपके पास हो, यानी कि आपने पीजी कर रखा हो और आपने बीएड कर रखा हो। और इसमें लिखा है कि कंप्यूटर साइंस विषय के लिए बीएड अनिवार्य नहीं है और TGT के लिए कम से कम 50 परसेंट अंकों के साथ संबंधित विषय में स्नातक और बीएड डिग्री। और साथ में इसमें दे रखा है TGT के लिए केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा आपने पास कर रखी हो, यानी कि सी टेट की परीक्षा इसमें मांगी गई है। आप इस परीक्षा को पास कर रखी है अगर आपने सी टेट की परीक्षा, तो आप लोग TGT के इंटरव्यू में शामिल हो सकते हैं, लेकिन सी टेट PGT के लिए मान्य नहीं है इसमें। और इसके बाद हम देखते हैं आगे। तो देखिए इसमें दे रखा PRT न्यूनतम 50 परसेंट अंकों के साथ बारहवीं परीक्षा उत्तीर्ण और एलिमेंट्री एजुकेशन में दो वर्षीय डिप्लोमा या बीएड डिग्री, साथ ही सी टेट आपका पास होना चाहिए। और इसमें दे रखा कंप्यूटर इंस्ट्रक्चर इंस्ट्रक्टर दे रखा है इसमें कि कंप्यूटर साइंस के साथ बीई या बीटेक या एमएससी या बीसीए एमसीए किसी भी विषय में यूजी पीजी के साथ कंप्यूटर एप्लीकेशन में पीजी डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। और अन्य पदों के लिए ज़रूरी योग्यता यानी कि मानदंडों के लिए आधिकारिक वेबसाइट पर जाके आप लोग चेक ज़रूर कर लें। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी हमारे इस चैनल के माध्यम से। और कोई भर्ती संबंधी जानकारी होगी तो आपको इसी चैनल के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद।